In today's podcast, I'm going to tell you a major weakness which I never have shared with anybody. Uh, और ये जो वीकनेस है बेसिकली समझ लीजिए कि मुझे लगा था कि ये शायद वीकनेस नहीं होगी बट uh, कहीं ना कहीं और ये मेरी खुद की कमी है या कह सकते हैं कि एक नेगेटिव साइड है मेरा जो कि मुझे लगा था कि शायद नहीं होगा बट अब जैसे जैसे वक्त बीतता जा रहा है मुझे इस चीज़ का रियलाइजेशन होता जा रहा है। आप में से काफ़ी नफ़रत करने वालों को खुशी मिलेगी ये चीज़ जान के जो मैं बताने जा रहा हूँ क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ लोग हैं जो इतना प्यार नहीं करते हैं। और शायद मुझे भी इस चीज़ को लेके काफ़ी परेशानी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैंने 2023 में अपना जो सॉरी मतलब आ, 2016 में यानी अराउंड समझ लीजिए कि जब मैं 23 साल का था तब मैंने spirtuality में कदम रखा था। क्यों रखा था? क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि मैं काफ़ी परेशान था। गांजा वांजा और ये सब 2014 में मैंने अब काफ़ी किया था अपने फ्रेंड्स के साथ, लड़कियाँ और ये सब दो तीन गर्लफ्रेंड्स हो चुकी थी। फैमिली का कभी उतना सपोर्ट रहा नहीं था, फैमिली अपनी व्यस्त थी काम में। तो इस वजह से मैंने देखा कि कोई और रास्ता है नहीं, मार्ग है नहीं। तो मैंने क्या किया, मैंने जो मार्ग मुझे आखिरी मिला वो अध्यात्म का मार्ग था। अच्छा, अध्यात्म के मार्ग पर चलने से पहले मेरे को ये अच्छे तरीके से पता था कि बाहर दुनिया में अब कुछ नहीं है। ये एक बहुत बड़ी फंडामेंटल प्रॉब्लम है लोगों के साथ। जब वो मेरी ये कहानी सुनते हैं तो यहाँ पे कहना बहुत उचित रहेगा और बहुत सही रहेगा और बहुत ज़रूरी है इसको बताना कि आप में से कई लोग ना आप लोगों के कुछ डिज़ायर पूरे नहीं हो पाते तो आप लोग सोचते हैं अब तो spirtuality ही मेरा सहारा है, जबकि एक बहुत बड़ा ब्लंडर है, बहुत बड़ा ब्लंडर है ये। इससे बड़ा कोई ब्लंडर ही नहीं हो सकता। मतलब this is the huge mistake you are making right now. That's what I am going to tell you right now कि this is the huge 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 mistake you are making, which is like you have that desire. Some people come over here from my music channel, they tell me कि हमें अरिजीत सिंह बनना है, and then they tell me कि भैया बन नहीं पा रहे हैं तो अब अध्यात्म का रास्ता ही सही। मैंने कहा देखो, पता नहीं तुमने कितने गुरुओं को सुना है यूट्यूब पे, लेकिन अब तुम मेरे पास आए हो तो मेरी भी बात सुनने का शायद तुम्हें प्रयत्न करना चाहिए, क्योंकि जितना डीप मैं जा चुका हूँ शायद मुझे नहीं लगता, आपको हो सकता है इसको घमंड लगे सुन के कि मुझे नहीं लगता कोई गया है अभी तक। क्योंकि मेरे साथ क्या है ना कि आप अगर आप नोट करें तो मैं हमेशा कुछ नया लाता हूँ। आप देखेंगे मैं जो जो डिस्कवरी होती जाती है मैं आपको बताता जाता हूँ। वेरस बाकी सब जगह आप देखोगे चीज़ें रेपिटेटिव हैं। बाकी जो यूट्यूब गुरु, यूट्यूब में गुरुज हैं वहाँ पे चीज़ें रेपिटेटिव है, वहाँ पे वृद्धि नहीं है, वही एक चीज़ बार बार रिपीट हो रही है। ठीक है, सोर्स ऑफ क्रिएशन जो है वो एक ही है, मानता हूँ, तो उसको अलग अलग तरीके से कैसे बता सकते हैं, लेकिन Mind के कुछ नए रूल्स, Mind के कुछ नया डिस्कवरी तो आप बता सकते हो ना। तो बहरहाल आप सभी को प्रयत्न करना चाहिए कि जो मेरी बातें हैं उनको ध्यान से सुने पहले। ये जो बात आई है कि पहले मार्ग पे नहीं चलना चाहिए, पहले डिज़ायर पूरे करने चाहिए, ये बात वहीं से आई है। क्योंकि जब आपको, जब तक आपको इस चीज़ का बोध नहीं होगा कि आपके डिज़ायर में कुछ नहीं है, तब तक आप, मुझे नहीं लगता कि इस मार्ग पे चलने के लिए सक्षम हैं या रेडी हैं, तैयार हैं। इस मार्ग में वही चल सकता है जो दुनिया का साथ छोड़ दे।
जिसको ये अच्छे से पता चल चुका हो कि पत्नी में कुछ नहीं है, प्यार में कुछ नहीं है, सेक्स में कुछ नहीं है और डिज़ायर्स में कुछ नहीं है, ये पता चले। आपने यहाँ अट्ठारह अट्ठारह साल के वर्जिन लौंडे आते हैं, अट्ठारह अट्ठारह साल साल के वर्जिन लड़के लड़कियाँ यहाँ आएंगे अपने आप को महान साबित करने के लिए कि हमें आत्मज्ञान प्राप्त हो चुका है। अभी कुछ दिनों पहले की बात है, मेरे पास एक ईमेल आया, बहुत दिन पहले की बात है, कुछ छः सात महीने आठ महीने पहले की बात। एकदम से आउट ऑफ नोवेयर उसने बोला कि ईमेल आ चुका है, मुझे आपसे दो मिनट बात करनी है। तो मैं भी ऐसे ही कहीं बैठा हुआ था, मैंने कहा चलो एक बार बात करके देख लेते हैं, क्योंकि मैं एक ही बार हर चीज़ करता हूँ। जैसे कि अभी रिसेंटली मैंने एक कमेंट एक्सप्लोर किया था, वो आचार्य वाला, उसके नीचे एक बंदे ने कमेंट किया और मैंने उसको रिप्लाई किया। मैंने देखा ये रिप्लाई करके कि क्या पता हो सकता है कि मानी जाए, लेकिन वही हुआ आखिरी में जो होना था। वो लॉजिकली ऐसे लोगों को नहीं समझाया जा सकता है, चाहे आप कितना भी तर्क ले आओ, कितने भी सबूत ले आओ, कितने भी प्रमाण ले आओ, कुछ भी ले आओ, ये लोग नहीं मानेंगे। जैसे कि आप अपने घर में जाके बोलो और कह दो भगवान नहीं होते हैं, तो अब आप कहोगे कि हम समझा रहे हैं आपको भगवान क्यों नहीं होते, तो आपके घर वाले चप्पल उठाएंगे और बीस तीस चप्पल आपको लगा देंगे। ठीक है, आप समझाते रह जाओगे। ठीक है, तो इस दुनिया में दो टाइप के लोग हैं। एक वो जो इमोशनली डिसीजन लेते हैं, उनको लॉजिकली नहीं समझाया जा सकता। आप क्या करते हो जब आप बोलते हो because, जब आप बोलते हो God is not there because, why, all these things, ये सब चीज़ें जब आप घर पे जाके बोलोगे तो आपको चप्पल बजा दी जाएगी आपके ऊपर, कभी बोल भी मत लेना। और एज अ यूट्यूबर तो कभी खुल के मत बोल देना ये कि भगवान होते हैं या नहीं होते हैं, क्योंकि एज अ यूट्यूबर अगर आपने बोल दिया तब तो लग गए आपके, फिर आपके पीछे लोग पड़ जाएंगे। <laughs> तो अब ये अट्ठारह साल के महाशय आए, इनका मैंने फ़ोन उठाया, गूगल मीट पे इन्होंने कहा था, तो मैंने कहा चलो बात करते हैं। तो मेरे से सबसे पहले बोलता गया है कि मेरे को आत्मज्ञान प्राप्त हो चुका है। मैंने कहा ठीक है, कोई इशू नहीं, बताइए, लेकिन मुझे ज़िंदगी में अपने कुछ करना है और मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए, मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए। तो कह रहा बाकी सब कुछ सही है। एक आध दो और यूट्यूबर है, उनका नाम ले लिया कि इनकी तरह हो चुका है मेरा, मैं सब बढ़िया हो चुका है मामला, पर मैं ये नहीं कर पा रहा हूँ, वो नहीं कर पा रहा हूँ, ये नहीं कर पा रहा हूँ, डिज़ायर नहीं पूरे कर पा रहा हूँ अपने। मैं ऐसे लोगों को क्या बताऊँ।
जब आत्मज्ञान आपको प्यार प्राप्त हो जाएगा तो आपके अंदर डिज़ायर बचेगा ही नहीं। तो <laughs> ये जो बात आती है मुझे ये करना, मुझे वो करना, वो ख़त्म हो जाएगा। और ऊपर से पूछ भी मेरे से रहा है कि मैं कैसे करूं। मैंने कहा तुमसे बड़ा महामूर्ख मैंने आज तक नहीं देखा। तो 18-18 साल के वर्जिन लड़के आते हैं, वर्जिन लड़कियां आती हैं, 18-18 साल के ऐसे लोग आते हैं यहाँ पे सुनने जिनको आज तक प्यार ही नहीं हुआ, जिनको आज तक लड़की नहीं मिली, वो कंपनसेट कर रहे हैं। तो it's just a time waste, it is a simple time. हो सकता है मेरी बातें आपको कड़वी लग रही हूँ, लेकिन यही कड़वा सच आपको आगे बढ़ाएगा। अपने हिसाब से आपको चलना है, चलते रहो, लेकिन सीखते रहो। कई लोग कहते हैं आपको क्या पता, हमको ज़्यादा पता है, तो करो ना, करो। करके भी तुम परेशान होने वाले हो, कुछ नहीं होने वाला। क्योंकि परेशानी जो है वो सिर्फ इस वजह से जनरेट होती है कि तुम्हारी कोई इच्छा है वो पूरी नहीं हुई है। अब वो इच्छा कुछ भी हो सकती है। एक तरफ एक गुरु कहता है कि इच्छा मार दो, ज्यादातर गुरु क्या कहते हैं, इच्छा को छोड़ो अपने। और एक तरफ है कि इच्छा ही पूरी करते रहो, कि जरूरी है इच्छा पूरी करनी चाहिए। मेरा कहना यह है कि आप इच्छा पूरी करो, लेकिन अगर आप अंडर ऑब्जर्वेशन मोड पे रहोगे तो आपको ये समझ आ जाएगा कि ये जो चीजें हैं इनमें कुछ है नहीं। तीन प्रकार के लोग इस दुनिया में होते हैं। पहला प्रकार वो है जो इच्छाओं में ही घूमता रहता है, जैसे कि मुझे कार चाहिए, मुझे मटेरियलिज्म बेसिकली। उनके लिए जिंदगी भर 50 साल 55 साल की उम्र में भी उनसे पूछो कि उनके गोल्स होंगे लाइफ में कि मुझे अब रेंज रोवर लेनी है। 60 साल की उम्र में लोग, मेरे घर में ऐसे बहुत सारे लोग हैं, मेरे फैमिली ये खानदान में बहुत सारे लोग हैं, 50-60 साल के हो गए, अब मुझे रेंज रोवर लेनी है। ठीक है, ये पहली कैटेगरी होती है। दूसरी कैटेगरी क्या होती है? कंस्ट्रक्टिज्म। कंस्ट्रक्ट करना है कुछ हमें। क्या कंस्ट्रक्ट करना है? हमें अपना बिजनेस कंस्ट्रक्ट करना है, हमें अपनी आवाज़ को और अच्छा करना है, हमें अपनी एक्टिंग को और अच्छा करना है, हमें एज अ राइटर और अच्छा बनना है, एज अ एंटरप्रेन्योर और अच्छा बनना है, हमें एज अ कंटेंट राइटर, हमें एज अ डिजिटल मार्केटर, हमें ऐसा ये, हमें ऐसा वो, हमें ऐसा ये, हमें एज अ डॉक्टर, हमें ऐसा सर्जन। अच्छा, ये कंस्ट्रक्टर होते हैं। These, these people wants to construct and these people want to evolve in the construction. These second, second type of people are there. These people, इनकी लाइफ पूरी ऐसे निकल जाती है कंस्ट्रक्ट करने में। आखिरी सर्जरी करेंगे सत्तर अस्सी साल की उम्र में और फिर आप सुनोगे ऐसे कहानियाँ कि ये डॉक्टर था, एक दिन पहले सर्जरी किया, अगले दिन इसका खुद का हार्ट अटैक हो गया। या एक दिन पहले पियानो बजा रहा था, अगले दिन मर गया। तो आप देखोगे इस तरीके की चीज़ें आप सुनोगे, काम करते करते लोग मर गए। सो कर्म योगी कह सकते हैं, कंस्ट्रक्टिज्म। पहला जो आता है वो होता है स्पिरिचुअलिज्म, ये लास्ट कैटेगरी होती है। इन कैटेगरी के लोगों को मटेरियलिज्म और कंस्ट्रक्टिज्म ये दोनों ही समझ में आ जाता है, ये दोनों ही करके देख देख लेते हैं। मटेरियलिज्म में गांजा पीना, नशा करना, स्त्री का साथ लेना और कार खरीदना, घर खरीदना, दुनिया की सारी चीज़ें खरीद के इनको समझ में आ जाता है। कंस्ट्रक्टिज्म में इनको जो भी इनका पेशा है, जैसे कि डॉक्टर बनना है, ये करना है, और अच्छा डॉक्टर बनना है, और अच्छा एंटरप्रेन्योर बनना है, ये सब करते करते इनको समझ में आ जाता है। अब फिर ये आ जाते हैं स्पिरिचुअलिज्म में। मैं उस कैटेगरी में आता हूं। अगर आप देखोगे ध्यान से तो यही तीन कैटेगरी आपको मिलेगी, चाहे कोई भी औरत हो, कोई भी आदमी हो, यही तीन कैटेगरी आपको मिलेगी। पहली जो कैटेगरी होती है वो है स्पिरिचुअलिज्म, दूसरी जो कैटेगरी होती है वो है कंस्ट्रक्टिज्म, और तीसरी जो कैटेगरी होती है वो है मटेरियलिज्म। यही तीन कैटेगरी में आपको लोग मिलेंगे, इसके अलावा कहीं और कैटेगरी नहीं है। या तो आदमी पूरे टाइम इंद्रिय तृप्ति में घूमता रहेगा, जिसको हम बोलते हैं मटेरियलिज्म, या तो आदमी पूरे टाइम धन, व्यापार, पद, प्रतिष्ठा, सम्मान इसमें घूमता रहेगा, इसको हम बोलते हैं कंस्ट्रक्टिज्म और मटेरियलिज्म। और या तो आदमी ये सब कुछ करके आके ये बोलता है कि इन सब में कुछ नहीं पड़ा है। तो ये तीन कैटेगरी के लोग होते हैं, ये तीन जाति के लोग होते हैं। इसके अलावा कहीं कोई जाति नहीं है, इसके अलावा आपको कुछ नहीं मिलेगा। आप कितना भी पता कर लो, आप कितना भी दिमाग लगा लो, ये तीन कैटेगरी के अलावा लोग नहीं। नेक्स्ट टाइम आप किसी से मिल रहे हो तो आपको अगर पता करना है तो उनसे सीधा से पूछ लो कि आपके डिजायर क्या है। अगर वो ये कहेंगे कि हमको रोल्स रॉयस लेनी है तो समझ लो मेटेरियलिज्म आदमी है। अगर वो ये कहेगा कि मुझे अपने बिजनेस को आगे बढ़ाना है, समझ लो कंस्ट्रक्टिज्म आदमी है। ज्यादातर आदमी यही मिलेगा, या तो कंस्ट्रक्टिज्म में मिलेगा और उससे ज्यादा लोग मिलते हैं मेटेरियलिज्म में। तो जैसे मेरे कुछ दोस्त हैं, वो हमेशा फोर्ड निकलेगी, कुछ इको स्पोर्ट निकलेगी, या रेंज रोवर निकलेगी, या होंडा सिटी निकलेगी, उसकी गाड़ियाँ देखते हैं, उसके उसके टायर देखते हैं, उसके लाइट्स देखते हैं। आ, मुझे तो गाड़ियों के नाम भी नहीं याद है अभी। X U V seven hundred आई है तो उसको उसके आ, उसको उसकी लाइटें देखते हैं उसके। तो ये लोग मेटलिज्म है। कोई लड़की जा रही है तो उसके बम देखेंगे, उसके बूब्स देखेंगे, तो ये मेटलिज्म है, मेटलिज्म है।
इनसे पूछो इनको क्या इनको क्या चाहिए। अगर भगवान इनके सामने आ जाएं, इनसे एक सिंपल सा सवाल पूछो कि भगवान मेरे सामने आ जाएं तो क्या मांगना है मुझे, तो यही मांगेंगे कि हमको एक बीस करोड़ का घर दे दो, एक दस करोड़ की गाड़ी दे दो और एक बहुत सुंदर सी वाइफ दे दो। तो ये मेटरलिज्म है। दूसरी तरफ एक व्यक्ति है, उसके सामने अगर भगवान आ जाए तो वो क्या मांगता है? मुझे एज अ राइटर बहुत अच्छा राइटर बनना है, मुझे इस दुनिया का सबसे अच्छा सिंगर बनना है, मुझे इस दुनिया का सबसे बड़ा मार्केटर बनना है, मुझे इस दुनिया का सबसे बड़ा साइंटिस्ट बनना है, मुझे इस दुनिया का सबसे बड़ा एस्ट्रोनॉट बनना है, मुझे इस दुनिया का बड़ा सबसे एस्ट्रोनॉमर बनना है। तो this is constructivism. Then there are people which are coming under spirit. These are very, very few people. Very, very few, very, very few, because these are very highly, highly intelligent uh, species. Very highly intelligent, because all these three levels requires a great amount of intelligence. Higher the intelligence, higher the understanding. So, जो पहले नंबर पे आते हैं और जो जितना जल्दी समझ ले, जैसे कि कुछ लोगों को समझ में आता है पचास साल के बाद, कुछ लोग को होता है चालीस पे, कुछ होता है बीस पे, कुछ लोग को अट्ठारह में समझ में आ गया, है ना। तो मेरे साथ यही हुआ था कि मुझे तेईस तक समझ में आ गया था। अगस्त तेईस दो हजार, अगस्त बीस अगस्त दो हजार बीस अगस्त दो हजार सोलह को मुझे समझ में आ चुका था कि ये आया पहले ही था, लेकिन चालू जर्नी वहां से हुई थी। मेडिटेशन, मैंने पहला जो मेडिटेशन किया था वो बीस अगस्त को किया था दो हज़ार सोलह को। समझ तो उससे पहले ही आ गया था, लेकिन खोजने में टाइम लग गया। बट एनीवे, सो ये कैटेगरी होती है। तो इनके सामने अगर भगवान आ जाते हैं कि जब स्पिरिचुअलिज्म यानी कैटेगरी वन के सामने अगर भगवान आ गए तो ये लोग, भगवान पूछते बोल क्या मांगता है, तो पता क्या बोलेगा वो, क्या मांगते हो, क्या चाहिए तुम्हें, मांग जो मांगना चाहता है बोल दे। ऐसा भैया वापस चले जाओ, हमें कुछ नहीं चाहिए, हमको सोने दो, हमको सोने दो भैया, वापस चले जाओ। अरे कुछ नहीं चाहिए, वापस चले जाओ भैया, यही चाहिए और कुछ नहीं चाहिए, वापस चले जाओ। कुछ भी नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, वापस चले जाओ।
स्पिरिचुअलिज्म ये है, क्योंकि वो आदमी सब कुछ करके देख चुका है। आप लोगों के साथ प्रॉब्लम क्या है कि आ गए spirtuality में, अभी भी Mind में लग रहा है कि हाँ यार सच्चा प्यार मिल जाता तो अच्छा था, शादी हो जाती तो अच्छा था, एक बच्चा हो जाए तो अच्छा था, अंदर अंदर डिजायर है। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि डिजायर अचीव नहीं करने हैं, मैं कह रहा हूँ कि आपको ये नहीं पता होना चाहिए, ये पता होना चाहिए कि डिजायर में खुशी नहीं है, ये पता हो जाना चाहिए। जो भी आपके डिजायर है, डिजायर पड़े रहने दो, हो सकता है बच्चा पैदा करने का डिजायर हो, पड़ा रहने दो, लेकिन जिस दिन तुम्हारे अंदर ये भ्रांति उतर गई कि बच्चा, बच्चे में खुशी है, शादी में खुशी है, इस दुनिया में खुशी है, पैसे में खुशी है, लड़कियों में खुशी है, कारों में खुशी है, प्रॉपर्टी, बंगला, पद प्रतिष्ठा, सम्मान, समृद्धि, धन दौलत, यश, इन सब में अगर खुशी है, ये अगर घुसा हुआ है तुम्हारे अंदर, तब प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम डिजायर नहीं है, प्रॉब्लम यह है कि अप्रोच क्या है डिजायर को लेके। वो अप्रोच क्या है कि तुम खुश, खुशी, खुश होने के लिए, you want to be happy, so you want to pursue the desire. That is the problem with you right now. So this is the problem. So at the age of 23, when I came into spirtuality, I had this particular realization that I have the desires, but I know that this is not the happiness. I had this hint. I had this, uh, you know, because it was not go-, uh, it, it was not giving me contentment. So ये तो मुझे पता था कि इसमें कंटेंटमेंट नहीं है, इसमें पीस नहीं है, इसमें शांति नहीं है, इसमें ये जो प्लेजर है ये सिर्फ नाम का प्लेजर दिख रहा है, लग रहा है, भास रहा है, ऐसा भासता है कि हमारे पास खुशी है, इसको माया बोलते हैं। दिख रहा है सांप है, लेकिन एक्चुअली रस्सी है। दूर से देखोगे तो लगेगा सांप है, लेकिन एक्चुअली में रस्सी है। तो अब उस पे आते हैं जो मेरी कमी है, एक बार उस पे भी देख लेते हैं। अभी कुछ टाइम से मेरे को रियलाइज होने लगा है कि मैं पिछले 8 साल से मैं अकेला हूँ। मतलब I am living alone, doing things alone, and, uh, मेरे घर पे अगर कोई आ जाता है तो I start freaking out. So 24 to 48 hours I can handle somebody, but, uh, after 48 hours I can't, I, I, I just can not handle, I had to go out. मतलब मुझे ऐसा लगता है कि मेरा कुछ छीन लिया लोगों ने। अब छीना क्या है, I start, मतलब मेरा जो फंक्शनैलिटी है, जो कंपैटिबिलिटी है, जिस तरीके से मैं काम करता हूँ वो ख़त्म हो जाता है। ना मैं काम कर पाता हूँ, ना मैं कुछ सोच पाता हूँ।
तो पिछले आठ साल से ये हो रहा था, मुझे लगा हो सकता है कि नहीं होगा, बाद में सही हो जाएगा। लेकिन अब ऐसा लगने लगा है कि मैं, मुझे अकेलेपन की आदत हो गई है। अब मुझे सॉलिट्यूड चाहिए, मज़ा आता है इसमें। एक है लोनलीनेस, एक है सॉलिट्यूड, दोनों ही अकेलापन है, लेकिन दोनों डिफरेंट प्रकार का अकेलापन है। एक में मज़ा आ रहा है, एक में दर्द हो रहा है। देखो कितना आयरॉनिकल है ये, it is so ironical. वही चार दीवारी, वही सब कुछ, वही सिचुएशन, वही लोग, लेकिन एक आदमी को सॉलिट्यूड है, एक आदमी को लोनलीनेस है, और सब कुछ वही है, लेकिन एक आदमी सिर्फ देखो अंडरस्टैंडिंग का कितना खतरनाक इशू है इसमें। Anyway, so I had come, come to this realization that I can not live with anybody. I just start work, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि I start, uh, freaking out. So मुझे ऐसा लगता था कि अगर मैं शादी कर लूँगा या कुछ कर लूँगा, कुछ भी कर लूँगा, तो I, I, I be with my wife and, but अब मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर मैंने शादी कर ली तो I start freaking out. मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं झेल नहीं पाऊँगा। सो ये एक बहुत बड़ी वीकनेस है जो मेरे साथ हुई। पहले मुझे लगता था कि ये ऐसे ही है, ये, ये झेलने लायक है। अभी मेरा दोस्त आया कुछ दिन पहले, तो वो रुका हुआ था चौबीस घंटे के लिए, तो उसका मन था कि दो दिन और रुक जाए, लेकिन मैंने मना कर दिया। मैंने कहा यार मैं इससे ज़्यादा नहीं रोक पाऊँगा, सॉरी। मतलब मैंने ऐसा बोला नहीं, लेकिन इनडायरेक्टली उसको भी पता था कि Parth is not liking it. So maybe it can be a habit, but I have come to this realization that, uh, I have, I have to have my space. I don't know. I, I just, I enjoy my company so much that, uh, I have to had this space all the time. अगर ये स्पेस नहीं मिला मुझे तो I start freaking out. I don't know why, what is happening. So पहले मुझे लगता था कि ये ऐसे ही होगा, सही हो जाएगा, बट मुझे अब ऐसा एहसास हो रहा है कि मैं पिछले आठ साल से अकेले हूँ। हूँ तो वैसे पंद्रह साल से, लेकिन चलो फिर भी आठ साल मान लिया, अकेले ही रहा हूँ। कॉलेज में भी अकेले रहता था। I think, uh, this is the problem which comes, uh, while you are, uh, into spirtuality, that, uh, everything, uh, um, gets out of your grip. जैसे एक मुट्ठी बांध रखी लोगों ने, लेकिन वो मुट्ठी ढीली होती जा रही और ये होना ही होना, जैसे जैसे सत्य और गहराता जाएगा मुट्ठी ढीली हो जाएगी। और ये एक बहुत ही फंडामेंटल प्रॉब्लम है जो कि दुनिया के हिसाब से देखा जाए तो प्रॉब्लम है, लेकिन मेरे हिसाब से तो नहीं है। बट, uh, चूँकि I have been into relationship, this might can be a reason of my devastation और the relationship devastation. I have never discussed it with anybody, but, uh, this will, this occurs, this starts happening because first of all मैंने सोचा था कि इसको ये सही है, मतलब ऐसा कुछ नहीं है, but this is a thing which is happening right now. Because see, you, you keep people, आप अपने लोगों को अपने पास रखते हो क्योंकि you want to be, you know, with somebody and you want, don't want to be alone, and you have this desire of people and connection. What I, what if I don't have? What if that desire dissolves, evaporates? What happens after death? So this is the problem right now. But anyway, just wanted to tell this. Um, let, uh, let's figure it out, like, uh, what is going to happen, because I am into a relationship and, uh, it can be a very devastating thing for the relationship also. But let me tell you one thing, if I go in, if I break, come out of this relationship, this is the last relationship I'm going to go in. I'm not going to get married. I'm not going to have any kids. Just want to, you know, be with myself and, uh, do my activities, whatever activities I like. Maybe it's music or whatever. I'll do it. I don't think so that, uh, first of all, uh, in the relationship, once it becomes a loop, it's very hard to keep your promises, keep your responsibilities, because see, it's all of, it's all about law of transaction. आपकी गर्लफ्रेंड ने आपके लिए कुछ किया, वो भी बदले में चाहती है कि आप उसके लिए कुछ करो। वो अगर आपसे मिलने आ रही है, उसका मन नहीं है और आपका अगले दिन मन नहीं है तो आपको मिलने जाना पड़ेगा, पर वो मेरे से होता नहीं है। That is the problem right now. So it's a very खतरनाक thing right now. What to do, like it's just, it's वो ट्रांजैक्शन जो है ना, मतलब एक हाथ दे एक हाथ ले, तो आपने एक हाथ ले तो लिया, लेकिन अगर आपने दिया नहीं तो रिलेशनशिप जेपर्डाइज हो जाएगा। आपको लगेगा ये बचकानी बात है या अभी इस बहुत डीप बात बोल रहा हूँ मैं, बहुत डीप बात बोल रहा हूँ। रिलेशनशिप में ट्रांजैक्शन सही से नहीं होते हैं, इसी वजह से प्रॉब्लम होती है कि लड़की ने अगर मान लो दरवाज़ा बंद किया है दस बार, तो वो चाहती है कि दो तीन बार आप भी बंद करो।
कि लड़की अगर अपना मन मार के आपसे मिलने आ रही है तो वो ये एक्सपेक्ट करती है कि आप भी अपना मन मार के मिलने आओ। जो वो करती है और जिस पेन को उठा के वो करती है, वो चाहती है कि आप भी वो पेन उठा करने। अगर आपने कहा कि हम नहीं करेंगे तो फिर वहाँ लड़ाई झगड़ा मारपीट हो जाएगी। ये बड़ी खतरनाक चीज़ है। It's all about एक हाथ दे एक हाथ ले। मैंने आपको दो रुपये दी, मुझे आप दो रुपये दो, आप एक रुपये मत दो, दो रुपये दो, और अगर बहुत प्यार करते हो तीन चार रुपये दे दो, लेकिन दो से नीचे मत दो। दो रुपये दिया, दो रुपये दो, तो एक हाथ दे। It's all about fucking transaction. मैंने कल तुम्हारा ऑर्गेजम कराया, तुमने मेरा ऑर्गेजम नहीं कराया। What about this? What the fuck is wrong with you? So this is the fucking problem right now. मैं बच्चों का ख्याल रखती हूँ, तुम भी रखो। मैंने आज स्कूल छोड़ने गई, तुम लेने भी नहीं जाते हो। It's a fucking transaction and you can not do that because she is empty inside. People are empty inside all the time. You cannot just do everything. It's a very hectic and bullshit work. That's what I'm trying to tell. It's very, it's like, first of all, it fades out. The pleasure fades out after 2-3 years. It just fades out. Whatever you are doing, there is no pleasure, there is no fun. You'll go outside, sometimes it will be fun, sometimes it will not fun. Half of the time it's not fun. कोई fun नहीं है. You're just sitting there, enjoying your company. I don't know. This is the problem right now. शादी से पहले people are like talking, talking, talking. शादी के बाद पति पत्नी बातें नहीं करते। पत्नी ने तो इसलिए शादी किया था क्योंकि पति से बात करेगा, पति तो बात ही नहीं करता। Because it's a fucking loop. Once, once it has become a fucking loop, people don't like it. It is just bullshit. This is the problem with the relationships. Anyway, so that is the problem. I hope आपको समझ में आया। Thank you. Take care.